नमस्कार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितियनाद जी अन्य सभी महानुभाव देश के कौने कौने से हजारों की संख्या में जुड़े मेरे किसान भाई और बहनों देश के कृसी सेक्टर, खेती, किसानी के लिए आज का दिवस बहुती महत्पपून है मैंने देश भर के किसान साथियों से आगर किया था कि नेचरल फार्मिंग के नेशनल कौनक्लेव से जरूर जुड़े और जैसा अभी क्रिशी मंत्री तोमर्जी ने बताया करीब परीब आठ करोड किसान टेक्नोलोजी के माध्यम से देश के हर कोने से हमारे साथ जुड़े हुए है मैं सभी किसान भाई बहनों का स्वागत करता हूँ, अभिनन्दन करता हूँ मैं आचारिय देवरत जी का भी रिदय से भिनन्दन करता हूँ मैं बहुत ध्यान से एक विद्यार्थी की तरह आज मैं उनकी बाते सुन रहा था मैं स्वैम तो किसान नहीं हूँ, लेकिन बहुत आसानी से मैं समझ पा रहा था की प्राकृति क्रिसी के लिए क्या चाहिए, क्या करना है बहुती सरल सब्दों में उन्होंने समझाया है और मुझे पक्का विश्वास है, आज का उनका ये बारदर्शन और मैं जान बुचकर आज पूरा समय उनको सुन लेक लिए बैठा था क्योंकि मुझे मालूम था, कि उन्होंने जो सिद्धी प्राप्त की है प्रयोग सफलता प्रयोग आगे बढ़ाए हैं, हमारे देश के किसान भी उनके फाइदे की इस बात को कभी भी कम नहीं आकेंगे, कभी भी भूलेंगे नहीं साथियों, ये कौन्कलेव गुजरात में भले हो रहा है लेकिन इसका दाइरा, इसका प्रभाव पूरे भारत के लिए हैं, भारत के हर किसान के लिए हैं एगरी कल्चर के अलग-अलग आयाम हो, फुर्ट प्रोसेसिंग हो, नेचर इंफार्मिंग हो ये विशय 21 सदी में भारतिय करसी का काया कल्प करने में बहुत मदद करेंगे इस कौन्कलेव के दौरान यहां हजारो करो रुपिये के समझोते उसकी भी चर्चा हुई, उसका भी कुछ प्रगति हुई हैं इनमें भी इथेनोल, और्गनिक फार्मिंग और फुर्ट प्रोसेसिंग को लेकर जो उत्सा दिखा हैं, नई संभावनाओं को विस्तार देता है मुझे इस बात का भी संतोस है कि गुजरात में हमने टेक्नोलोजी और नेचरल फार्मिंग में तालमेल के जो प्रयोग किये थे, वो पूरे देश को दिशा दिखा रहे हैं मैं फिर एक बार गुजरात के गवर्णर आचारे देवरजी का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूँ जिनोंने देश के किसानों को नेचरल फार्मिंग के बारे में इतना सरल शब्दों में, स्वव अनुभव की बातों के द्वारा बड़े विस्तार से समझाया है साथियों, आजहादी के अमर्त महुत्सों में आज समय अतीत के अवलोकन का उनके अनुभवों से सीख लेकर नए मार्ग बनाने का भी है आजहादी के बात के दशकों में, जिस तरह देश में खेती हुई जिस दिशा में बड़ी, वो हम सबने बहुत मारी के से देखा है अब आजहादी के सोवे वर्स तक का, जो हमारा सफर है आने वाले पचीसाओं का जो सफर है, वो नई आवशक्ताओं, नई चुनवतियों के अनुसार अपनी खेती को ढालने का है बीते छे, साथ साल में, बीज से लेकर माजार तक, किसान की आई को बढ़ाने के लिए, एक के बाद एक, अनेक कदम उठाए गए है मिट्टी की जाँच से लेकर, सेंकडो नए बीज तयार करने तक, पी एम किसान सम्मान निधी से लेकर, लागत का डेड़ गुणा MSP करने तक, सींचाई के ससकत नेटवर्क से लेकर, किसान रेल तक, अनेक कदम उठाए है और सिमान तोमर जी ने, इसका कुछ जिक्र भी अपने भाषन में किया है खेती के साथ साथ, पशु पालन, मदुमक्खी पालन, मच्षे पालन, और सावर उर्जा बायो फ्यूल जैसे आएके अनेक वेकलपिक साधनों से, किसानों को निरंतर जोड़ा जा रहा है गावों में भंडारण, कोल्ड चेन और फुट प्रसेसिंग को बल देने के लिए लाखों करोड रुपिये का प्रावधान किया है ये तमाम प्रयास किसान को संसाधन दे रहे हैं, किसान को उसकी पसंद का विकल्प दे रहे हैं लेकिन इन सब के साथ एक महत्वपूर्ण प्रश्टन हमारे सामने है जब मिट्टी ही जबाब दे, जब मिट्टी ही जबाब दे जाएगी, तब क्या होगा? जब मोसम ही साथ नहीं देगा, जब दर्ती माता के गर्ब में पानी सिमित्र है जाएगा, तब क्या होगा? आज दुनिया भर में खेती को इन चुनोतियों से दोचार होना पड़ रहा है यह सही है कि केमिकल और फर्टिलाइजर ने हरित क्रांते में एहम रोल निभाया है लेकिन ये भी उतना ही सचा है कि हमें इसके विकल्पों पर भी साथ ही साथ काम करते रहना होगा और अधिक ध्यान देना होगा खेती में उप्योग होने वाले किटन आशक और केमिकल फर्टिलाइजर हमें बड़ी मात्रा में इंपोर्ट करना पड़ता है बाहर से दुनिया के देशों से अर्बों खर्बों रुप्या खर्च करके लाना पड़ता है इस वज़े से खेती की लागत भी बढ़ती है किसान का खर्च बढ़ता है और गरीब की रसोई भी महांगी होती है ये समस्या किसानों और सभी देशवाजियों की सहथ से जुड़ी हुई भी है इसलिए सतर्क रहने की आवशक्ता है जागरुक रहने की आवशक्ता है साथियों, गुजरात में कहा वक है हर घर में बुली जाती है पानी आवे तो पहला पाल बांदो पानी पहला पाल बांदो अप्रते बंदेश केता होह छे इसका तात्परी ए कि इलाज से पहले परहेज बैतर इससे पहले की खेती से जुड़ी समस्याय भी विक्राल हो जाए उससे पहले बड़े कदम उठाने का यह सही समय है हमें अपनी खेती को केमेस्ट्री की लेप से निकाल कर नेचर याने प्रकृती की प्रयोगसाला से जोडना ही होगा जब मैं प्रकृती की प्रयोगसाला की बात करता हूँ तो ये पूरी तरह से विज्ञान आधारिती है ये कैसे होता है इसके बारे में अभी आचारिय देवरत जी ने विस्तार से बताया भी है हमने एक छोटी सी फिल्म में भी देखा है और जैसे उन्होंने कहा उनकी किताब प्राप्त करकर के भी यूटूब पर आचारिय देवरत जी के नाम से डूंडेंगे तो उनके भाशन भी मिल जाएंगे जो ताकत खाद में है फर्टिलाइजर में है वो बीच वो तत्व प्रकृती में भी मौजूद है हमें बस उन जिवानों की मात्रा धर्ती में बढ़ानी है जो उसकी उपजाओ शक्तिस को बढ़ाना है कई एक्सपर्स कहते हैं कि इसमें देशी गायों की भी एहम भूमिका है जानकार कहते हैं कि गोबर हो गोमुत्र हो इससे आप ऐसा समाधान तयार कर सकते हैं जो फसल की रक्षा भी करेगा और उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाएगा बीज से लेकर मिट्टी तक सबका इलाज आप प्राकृतिक तरीके से कर सकते हैं इस खेती में ना तो खाद पर खर्च कमना है ना किट नाशक पर इसमें सिंचाई की आवशक्ता भी कम होती है और बाढ़ सुखे से निपटने में भी ये सक्षम होती है चाहे कम सिंचाई वाली जमीन हो या फिर अधिक पाने वाली भूमी प्राकृतिक खेती से किसान साल में कई फसले ले सकता है यही नहीं जो गेहूं धान दाल या जो भी खेत से कचरा निकलता है जो पराली निकलती है उसका भी इसमें सदुप्यों किया जाता है यानि कम लागत जादा मुनाफ़ा यही तो प्राकृतिक खेती है साथियों आज दुनिया जितना आधुनिक हो रही है उतना ही बैक टू बेजिक की और बढ़ रही है इस बैक टू बेजिक का मतलब क्या है इसका मतलब है अपनी जड़ों से जुड़ना इस बात को आप सब किसान साथियों से बहतर कौन समझता है हम जितना जड़ों को सीचते हैं उतना ही पवधे का विकास होता है भारत तो एक कृशी पधान देश है खेती किसाने के इदगिद ही हमारा समाज विक्सित हुआ है परमपराएं पोशित हुई है परवत त्योहार बने है यहां देश के कोने कोने से किसान साथि जुड़े है आप मुझे बताईए आपके इलाइका का खान पान रहन सहन त्योहार परमपराएं कुछ भी ऐसा Ranger जिस पर हमारी खेती का फसलों का प्रभाव नहों कुछ भी नहीं है जब हमारी सब्वेता किसानी के साथ इतना फली-फुली है तो कुशी को लेकर हमारा ज्यान विझ्यान को कितना समर्द रहा होगा कितना वज्यानिक रहा होगा इसलिए भाव्यों भेनों आज जब दुनिया और्गेनिक की बात करती है नेचरल की बात करती है आज जब बैक टू बेजिक की बात होती है तो उसकी जड़े बारत से जुड़ती दिखाई पड़ती है साथियों यहाँ पर कृसी से जुड़े कई विद्वान लोग उपस्तित है जिनोंने इस विशे पर व्यापक शोद किया है आप लोग जानते हैं हमारे यहाँ रिग्वेद और अथर्ववेद से लेकर हमारे पुराणों तक कृष्टी, पाराशर और काश्यपिय कृष्टी, सुक्त जैसे प्रातीन ग्रंथों तक और दक्षिन में तमिल नाडु के संत तिरुवल वर्जी से लेकर उत्तर में कृष्ट कभी घाग तक हमारी कृष्टी पर कितनी बारिकियों से शोध हुआ है जैसे एक स्लोग है गोहित हा छेत्र गामी चा काल जो बीज तत्पर हा कालग्यों बीज तत्पर हा वितंद्रह सर्वश शास्चाज्य कृष्ट को न अवसी दती अर्थात जो गोधन का पशुधन का हित जानता हो मौसम समय के बारे में जानता हो बीज के बारे में जानकारी रखता हो और आलस न करता हो ऐसा किसान कभी परेश्टान नहीं हो सकता गरीब नहीं हो सकता ये एक स्लोक नेचुरल फार्मिंग का सुत्र भी है और नेचुरल फार्मिंग की ताकद भी बताता है इसमें जितनी भी संसाधनों का जिक्र है सारे प्राकरूतिक रूप से उपलब्द है इसी तरह कैसे मिट्टी को उर्वरा बनाए कब कौन सी फसल में पानी लगाए कैसे पानी बचाए इसके कितने ही सुत्र दिये गए एक और बड़ा प्रचलित लोग है नैरू त्यारत ही धान्याना जलम भादरे विमो चायते मुलम मात्रतु संस्थाप्य कार्य जट मोक्षन यानि फसल को बिमारी से बचा कर पुष्च करने के लिए भादों के महने में पानी को निकाल देना चाहिए केवल जडों के लिए ही पानी खेत में रहना चाहिए इसी तरह कभी गागने भी लिखा है गेहू बाहें चना दलाएं धान गाहें मक्का निराएं उख कसाएं यानि खुब बाह करने से गेहू खांटने से चरा बार बार पानी मिलने से धान निराने से मक्का और पानी में छोड़कर बाद में गंगा बाने से गंगा बोने से उसकी फसल अच्छी होती है आप कल्पना कर सकते हैं करीब करीब दो हजार वर्ष पूर्व तमिल नाड़ू में संत तिरुवल्वर्जे ने भी खेती से जुड़े कितने ही सुतर दिये से उन्होने कहा था तोड़ी पुड़ी कच्चचा उनक्किन पीडी थेरुवं बेंडादू सालप पडूं अर्थात if the land is dried so as to reduce one ounce of earth to quarter it will grow plentifully even without a handful of manure साथियों क्रिशी से जुड़े हमारे इस प्राचिन ज्यान को हमें न सिर्फ फिर से शिखने की जरुत है बल्कि उसे आधुनिक समय के हिसाब में तराशने की भी जरुत है इस दिशा में हमें नए सिरे से सोथ करने होंगे प्राचिन ज्यान को आधुनिक वैज्यानिक फ्रेम में डालना होगा इस दिशा में हमारे ICAR जैसे समस्तानों की कुशी विज्यान केंद्रों कुशी विश्विद्यालायों की भूमी का बहुत बड़ी हो सकती है हमें जानकारियों को केवल रिसर्च पेपर्स और थेरिस तक ही सिमित नहीं रखना है हमें उसे एक प्रैक्टिकल सक्सेस से बड़ना होगा लैब टू लेंड यही हमारी आत्रा होगी इसकी सुरुवाद भी हमारे एस संस्थान कर सकते हैं आप यह संकर्प ले सकते हैं कि आप नेचरल फार्मिंग को प्राकृतिक खेती को जादा से जादा किसानों तक ले जाएंगे आप जब यह करके दिखाएंगे कि यह सफलता के साथ संभव है तो सामान्य मान्वी भी इस से जल्द से जल्द जुड़ेंगे साथियो नया सिखने के साथ हमें उन गलतियों को भुलाना भी होगा पड़ेगा जो खेती के तौर तरीकों में आ गई है जानकार यह बताते हैं कि खेत में आग लगाने से दर्ती अपनी उपजाओ शमता खोती जाती है हम देखते हैं कि जिस प्रकार मिट्टी को और यह बात समझने जैसी है जिस प्रकार मिट्टी को जब तपाया जाता है तो वो इट का रूप ले लेती है और वो इट इतनी मजबुद बन जाती है कि इमारत बन जाती है लेकिन फसल के अवश्रसों को जलाने की हमारी यहां परमपराजी पड़ गई है पता है कि मिट्टी तपती है तो इट बन जाती है फिर भी हम मिट्टी तपाते रहते हैं इसी तरह एक ब्रम ये भी पैदा हो गया है कि बिना केमिकल के फसल अच्छी होगी नहीं जबकि सच्चाई इसके बिलकुल उलट है पहले केमिकल नहीं होते थे लेकिन फसल अच्छी होती थी मानवता के विकास का इतिहास इसका साक्षी है तमाम चुनोतियों के बावजूद क्रिशी यूग में मानवता सबसे तेजी से फली फुली आगे बड़ी क्योंकि तब सही तरीके से प्राकृतिक खेती की जाती थी लगातार लोग सीखते थे आज अउद्योगी की यूग में तो हमारे पास टेकनोलोजी की ताकत है कितने सादर है मौसम की भी जानकारी है अब तो हम किसान मिलकर के एक नया इतिहाद बना सकते हैं दुनिया जो ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के परिशान है उसका रास्ता खोजने में भारत का किसान अपनी परंप्रागत ग्यान के द्वारा उपाई दे सकता है हम मिलकर के कुछ कर सकते हैं भाई और भेनों नेचुरल फार्मिंग से जिने सबसे अधिक फायदा होगा वो है हमारे देश के असी प्रतिशत छोटे किसान वो छोटे किसान जिन के पास दो हेक्टर से भी कम भूमी है इन में से अधिकाउं किसानों का काफी खर्च केमिकल फर्टिलाजर पर होता है अगर वो प्राकृतिक खेती के तरफ मुड़े गिये तो उनकी स्थिती और बहतर होगी भाई और भेनों प्राकृतिक खेती पर गांधी जी की कही ये बात बिलकुल सटिक बैठती है जहां सोशन होगा वहां पोशन नहीं होगा गांधी जी कहते थे कि मिट्टी को अलटना पटलना भूल जाना खेत की गुडाई भूल जाना एक तरह से खुद को भूल जाने की तरह है मुझे संतोष है कि बीते कुछ सालों में देश के अनेक राज्यों में इसे सुधार आ रहा है हाल के बर्सों में हजारों किसान प्राकृतिक खेती को अपना चुके हैं इन में से कई तो स्टार्ट अप्स हैं नवजवानों के हैं केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई प्रंप्रागत कृष्ची विकास योजना से भी उन्हें लाब मिला है इसमें किसानों को प्रश्रिक्षन भी दिया जा रहा है और इस खेती की तरफ बढ़ने के लिए मदद भी की जा रही है भाई और भेनों जिन राज्जों के लाखों के साम प्राकृतिक खेती से जुड़ चुके हैं उनके अनुभव उत्सावर तक है गुजरात में प्राकृतिक खेती को लेकर हमने बहुत पहले प्रयाश शुरू कर दिये थे आज गुजरात के अनेक हिस्सों में इसके सकारात्मक असर दिखने को मिल रहे हैं इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश में भी तेजी से इस खेती के प्रती आकर्षन बढ़ रहा है मैं आज देश के हर राज्य से हर राज्य सरकार से यह आगर करूंगा कि वो प्राकृतिक खेती को जन आंदोलन बनाने के लिए आगे आए इस अमरित महुत्सों में हर पंचायत का कम से कम एक गाम जरूर प्राकृतिक खेती से जुड़े यह प्रयास हम सब कर सकते हैं और मैं किसान भाईयों को भी कहना चाहता हूँ मैं यह नहीं कहता कि आपके अगर दो एकर भूमी है या पांच एकर भूमी है तो पूरी जमीन पर प्रयोग करो आप थोड़ा खुद अनुभव करो चलिए भी उसमें एक छोटा हिस्सा ले लो आदा खेत ले लो एक छोटा हिस्सा ले लो एक हिस्सा तै करो उसमें यह प्रयोग करो अगर फाइदा दिता है तो थोड़ा विस्तार बढ़ाओ एक दो साल में आप देरे देरे पूरे खेत में इस तरफ चले जाओगे दाहरा बढ़ाते जाओगे मेरा सभी निवेश सात्यों से भी आगर है कि यह समय औरगेनिक और प्राकृतिक खेती में इनके उत्पादों की प्रोसेसिंग में जम करके निवेश्टा समय है इसके लिए देश में ही नहीं बलकि पुरे विश्व का बाजार हमारा इंतजार कर रहा है हमें आने वाली संभावनाओं के लिए आज ही काम करना है सात्यों इस अमरत कान में दुनिया के लिए फुड सिकुरिटी और प्रकृति से समनवे का बहतिन जबादान हमें भारत से देना है क्लाइमेट चेंज समीट में मैंने दुनिया से लाइफ स्टाइल फॉर एनवार्मेंट याने लाइफ को ग्लोबल मिशन बनाने का आवान किया था 21 वी सदी में इसका नेत्रूत भारत करने वाला है भारत का किसान करने वाला है इसलिए आईए आईए आजाजी के अमरित महोचों में मा भारती की धराक और आसानी खाद और किटना से सोनते मुक्त करने का संकल पले दुनिया को स्वस्थ धरती स्वस्थ जीवन का रास्ता दिखाएं आज देश ने आत्म निर्भर भारत का सपना संजोया है आत्म निर्भर भारत तभी बन सकता है जब उसकी कृष्षी आत्म निर्भर बने एक एक किसान आत्म निर्भर बने और ऐसा तभी हो सकता है जब अप्राकृति खाड और दवाईयों के बदले हम माभारती की मिट्टी का संवर्धन गोवर्धन से करे प्राकृतिक तत्वों से करे हर देश्वासी हर चीज के हीत में हर जीव के हीत में प्राकृतिक खेती को हम जनांदोलन बनाएंगे इसी विस्वास के साथ मैं गुजरात सरकार का गुजरात के मुख्यमंत्री जी का उनकी पूरी टीम का इस इनिशेटिव के लिए पूरे गुजरात में इसको एक अंदोलन का रूप देने के लिए और आज पूरे देश के किसानों को जोडने के लिए मैं सम्मंदित सभी का र तुझे से बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद.